रोही शर्मा की अगवाई वाली मुंबाई इंडियन्स आई पिल 2021 में अपना पहला मैच आज यानिकी 9 अपरेल को प्रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के खिलने उतरेगी मजबूत बल्लेवाजी अच्छे पावर हीटर की मौजूद की और मजबूत तेजगिंदवाजी अक्रमन से 5 बार की चैंपियन मुंबाई के नजर लगातार 3 बार खिताब जीतने पर है मुंबाई इंडियन्स ने 2019 में खिताब जीतने के बाद 2020 के COVID-19 महवारी के कारण UAE में खेले गए टूरनमेंट में भी अपना परचम लहराया था मुंबाई ने पिछले कई वर्षों से अपने प्रमोग खिलाडियों को टीम में बनाए रखा है और उसके दबदवे का ये मुख्य कारण रहा है मुंबाई का कमजोर पक्ष स्पीन भी भाग है जो उसकी खिताबी है ट्रिक किरा में परेशानी का सबब बन सकता है बल्लेबाजी मुंबाई का मजबूत पक्ष है जिसमें कप्ता रोही शर्मा और दक्षिन अफरीका के कुईन डेंटी कॉक जैसे सलामी बल्लेबाज शामिल है अगर आवशकता पड़ती है तो आस्टेलिया के क्रिसलीन भी जिम्मेदारी समालने के लिए तयार रहेंगे वहीं आपको बता दे अपने खेल में लगातार सुधार कर रहे सूरी कुमार यादव और इशान किशन उनके त्रूप के एक्के हैं इन दोनों ने हाल ही में भारत की तरफ से अंतराष्टे क्रिकेट में प्रदापन किया पांडिया बंध हो अल्राउंडर हार्दिक और कुनाल तता वेस्टन डीज के काईरन पॉलनाट की मौजोदकी से उसका मध्यकरम बेहत मजबूत दिखता है नहीं गेंदबाजी भीभाग में उसके पास भारत के सर्वस्रेश्ट तेज गेंदबाज जस्ट पूमरा है पिछले सस्तर में न्यूजलेंड के ट्रेंट बोल्ड नेम पावर प्ले में विकेट लेनी की अपनी शमता साबित की थी आस्टिलिया के नाथन कुल्टा नाइल भी उनके पास है जिससे मुंबई का तेज गेंदबाजी आकरमन खतरनाक नजराता है मुंबई का कमजोर पक्च उसका स्पीन भीभाग है जो की चन्ने के चेपाक स्टीडियम की पिछ पर बेहत कारगर साबित होगा मुंबई के पास विकेट हासल करने वाला स्पीनर नहीं है और ये कमजोरी उसे भारी पड़ सकती है बाए हाथ का स्पीनर कुनाल पांडिया रनों पर अंकुष लगा सकते हैं लेकिन वो विकेट हासल करने में माहिर नहीं है ऐसे में स्पीन विभाग का जिम्मा यूबा राहुल चेहर की कंदो पर आ सकता है जिने आईपियल की देन माना जाता है और स्पीनर जेन ती आदव ने पिछले सस्तर में केवल दो मैच खेले थे और देखना है कि इस बार उने कितने मैच में मौका मिलता है बंबई ने अनुवभी प्यूश चावला को टीम से जोड़ा है लेकिन चेहर और कुनाल की मौजूदकी में उन्हें अधिकतर मैचों में पहार रहना पड़ सकता है चावला ने IPL में 156 विकेट लिये हैं और वो इस टोनामेंट में सरवदे विकेट लेने वाले गिंदवाजों में 30 नंबर पर है बुंबई के पास मध्यम करम में बिग हिटर है और ये टीम का मजबूत पक्ष है विशेश कर चैनने और बैंगलूर में लक्ष का पीछा करते हुए उन्हें इससे काफी लाब मिलेगा इनमें पॉलाड और पांडिया बंदू प्रमोग है पॉलाड गिंदवाजी में भी अपना योगतान देश सकते हैं और पांचवे या छटे गिंदवाज की भूमी का भी निवा सकते हैं खेर ऐसे में आज का मैच देखना काफी दिल्चस्प होने वाला है खेर बुंबई और आर्सीबी को लेकर आपको क्या लगता है आखेर कौन सी टीम आज मारने वाली है बाजी हमारे कमिट बॉक्स बर जरूर बताएं LD Newsroom की रिपोर्ट